रामपूर में लगातार चुनावी महोल गरमाता जा रहा है आपको बतादे रामपूर के अंदर आजम खान चुनावी महोल में उतरने के लिए सुप्रीम कोर्ट में अरजी लगाई है आजम खान ने अरजी लगाते हो बताया है कि उनको पिड़चार प्रसार करने की इजाज़त दी जाए ऐसा उनोंने अरजी कोर्ट में लगाई है जिसको लेकर रामपूर का जो चुनावी महोल है लगतार गरमाता जा रहा है आजम खान चुनावी पिड़चार में उतरना चाते हैं जेल में बंद आजम खान ने इजाज़त मांगी है कोर्ट से और अरजी लगाई है जिसको लेकर कोर्ट में उनकी याची का दायर की है और उसमें सुनवाई जल्द होगी और महोल चुनावी महोल लगतार बनता जा रहा है आजम खान को लेकर रामपूर बड़ा चर्चित रहता है इस बार की चुनाव में लगतार उनका बेटा जो है अब्दुल्ला आजम खान वो भी चुनाव में है स्वार सिट से अपनी किस्मत अजमाएगा क्योंकि पहले भी उसी सिट से विधायग रे चुका है अब्दुल आजम खान चुनावी महोल में उतरना चाते हैं और प्रिचार प्रिचार करना चाते हैं वहीं आजम खान की तस्वीरों को भी जो हैं लगा कर चुनावी महोल में उनको वोट मांगनी की कोशिश की जा रही है आपको बता दे इस बार बहुत दिल्चस्प चुनाव होगा औ अगर चुनाओं की जो चर्चाएं हैं वो लगातार जारी हैं मीडिया ने छावरी बना दिया है रामपूर को लगातार उत्तर पड़ेश में 430 सीटों में रामपूर एक ऐसा जो विधान सभा में आता है जहां पर नजर सबकी सीट पर क्योंकि रहती हैं कि यहां पर नूर मह गया नवाब काजिम अली खान शेर विधायक है यहां से सूत्रों की माले पर आजंद खान भी चुनाओं यहां से जल्द लर सकते हैं इसलिए उन्होंने फरचार में जहें उनको बोलने का मौकद दिया जाओं उनको परचार करने का मौकद या एसी इसमेंचनल जो रिलीज पता दें आजम खान वो चेहरा है मुसल्मानों का जिसको लेकर महोल बनता है और महोल बनता है क्योंकि पच्ची मुत्रप्रदेश में आजम खान का जिक्र इसनी किया जाता है क्योंकि मुसलिमों के फायर ब्राइट नेता है और आजम खान हमेशा मीडिया की सुर्खी बनते हैं अलाजम खान भले ही जेल में हो मगर रामपुर इस्ता ने भी सुर्खिया बना हुआ है अब्दुल्ला आजम जब से आये हैं जेल से छुटके उसके बाद अब्दुल्ला आजम को लेकर हर रोज एक नई स्टोरी हर रोज चुनावी महल बनता जा रहा है और चुनाव गर्माता जा रहा है विडियो जनलिस नाजम के साथ अफान एमन QTV भारत उत्ता परदेश उत्रा खड़ी